दोस्तों, भारतीय जनता पार्टी 2024 की तैयारियों में लगी हुई है, पूरी तरीके से जुटी हुई है। तमाम बड़े नेता मंत्री इस काम को संभाले हुए हैं कि किसी भी तरीके से 2024 में वो वापसी कर सके। 2024 में फिर से उनके पास कुर्सी जो है वो एक बार फिर से हो और फिर वो विश्वगुरु की उपाधि तो आप सभी जानते हैं कि गोदी मीडिया के जरिए किस तरीके से विश्वगुरु 2024 जीत रहे हैं, डंका बज रहा है, ये तमाम खबरों से प्रचारित प्रसारित किया जाता है। तमाम न्यूज़पेपर के पहले पन्ने पर अगर आप देखेंगे तो एक ही तस्वीर नजर आती है कि कैसे प्रचार प्रसार में अभी से ही भारतीय जनता पार्टी ने जो है एडवर्टाइजमेंट देना शुरू कर दिया है। अभी हाल ही के दिनों में जब प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी कह रहे थे कि हमने अपनी छवि जो है मेहनत करके देशवासियों के ऊपर समर्पित करके कमाई है, अखबार और न्यूज़पेपर के हेडलाइन से नहीं, अखबार और न्यूज़पेपर में छपे एडवर्टाइजमेंट से नहीं, ठीक उसके दूसरे दिन तमाम देश के बड़े-बड़े अखबारों में आपने वो फोटो देखी जहां पर प्रधानमंत्री मोदी की बड़ी-बड़ी तस्वीरें और सभी में एक ही तस्वीरें लगी हुई थी। तो इसको आप समझ सकते हैं कि 2024 की तैयारियां शुरू हो चुकी है, चाहे वो अभी विधानसभा चुनाव की तैयारी हो या उसको देखते हुए मद्देनजर रखते हुए 2024 को जो है जीतने की ख्वाहिश कह सकते हैं। लेकिन विपक्ष भी एक साथ आने की कोशिश कर रहा है, लामबंदी कर रहा है कि भाजपा को हरा सके। लेकिन अब दोस्तों इस जीत हार में किसकी जीत होगी किसकी हार होगी वो तो चुनाव होने के बाद पता चलेगा, क्योंकि जनता का मत किसके साथ होगा वो ज़्यादा इंपॉर्टेंट होता है। और फिलहाल जनता अभी किस तरीके से अपने सरकार के खिलाफ नाराजगी जाहिर कर रही है वो ज़रा आप इस वीडियो के अंदर साफ तौर पर देख सकते हैं, क्योंकि उत्तर प्रदेश की राजधानी लखनऊ के अंदर हजारों जो शिक्षा मित्र के जो शिक्षक हैं वो साफ तौर पर धरना प्रदर्शन करते हुए नजर आ रहे हैं। हजारों हजार शिक्षा मित्र टीचर्स जो है वो अपनी मांगों को लेकर सड़कों पर उतर आए हैं। इस वीडियो को दोस्तों राजेश साहू जो पत्रकार है वो ट्वीट करते हुए लिख रहे हैं कि लखनऊ के रमाबाई अंबेडकर मैदान में शिक्षा मित्रों का हुजूम जो है वो उमड़ पड़ा है। मांग है कि समान काम का समान वेतन दिया जाए, यानी कि यहाँ पर भी अपनी वेतन के मांग को लेकर सरकार के खिलाफ जो है शिक्षा मित्र के जो लोग हैं वो साफ तौर पर नजर आ रहे हैं, उनका धरना प्रदर्शन दिखाई दे रहा है। और इस वीडियो के अंदर देखेंगे तो खचाखच भीड़ नजर आ रही है, हुजूम जो है भीड़ का शिक्षा मित्रों का वो साफ तौर पर नजर आ रहा है कि ऐसा लग रहा है कि पूरी लखनऊ के जो लोग हैं वो ही सड़कों पर निकल आए हैं। इतनी ज़्यादा भीड़ रमाबाई अंबेडकर मैदान में नजर आ रही है और yogi adityanath से मांग की जा रही है कि उनको वेतन दिया जाए, उनको समान वेतन दिया जाए। कल ही एक वीडियो हमने दिखाया था दोस्तों, जब हरियाणा सरकार, जो कि इसी साल हरियाणा में इलेक्शन होने वाला है, चुनाव होने वाला है, और वहां पर कैसे जो है पुरानी पेंशन को लेकर, पुरानी पेंशन बहाली को लेकर हजारों हजार लाखों लाख लोग सड़कों पर उतर आए थे और फिर पुलिस को वाटर कैनन, आंसू गैस और गोली गोलियां जो है वो दागनी पड़ी थी ताकि भीड़ तितर बितर हो सके और खट्टर के घर पर भीड़ जो है वो धावा ना दे सके। तो कल भी आपने वो तस्वीरें देखी कि BJP शासित राज्यों में किस तरीके से जो जनता है, जो आम लोग हैं, जो शिक्षक है, टीचर्स है, बेरोजगार युवा है, वो सब अपनी मांगों को लेकर अब सड़कों पर उतरते हुए नजर आ रहे हैं। इसका सीधा तस्वीर आप यहाँ पर देख सकते हैं कि सड़कों पर किस तरीके की भीड़ नजर आ रही है। दूसरा ट्वीट आपको दिखाते हैं दोस्तों, गोविंद प्रताप सिंह का। ये ट्वीट करते हुए लिखते हैं कि उत्तर प्रदेश में, उत्तर प्रदेश भर में शिक्षा मित्र आज राजधानी लखनऊ पहुंच चुके हैं। ये सभी योगी सरकार से नियमितीकरण का गुहार लगा रहे हैं। हालांकि पीएम सीएम तक दिलासा दे चुके हैं, लेकिन हुआ क्या है वो आप जान ही रहे हैं और तस्वीरें जो बता रही है उसको देख ही सकते हैं कि जो वादे किए गए थे, आश्वासन दिया गया था, वो आश्वासन पूरा नहीं हुआ है। दोस्तों आपको बता दें कि प्रधानमंत्री मोदी जब चुनाव उत्तर प्रदेश में हो रहा था तब उन्होंने बड़े-बड़े वादे किए थे। उन वादों का पेपर कटिंग भी सोशल मीडिया पर पोस्ट किया जा रहा है और इसी पेपर कटिंग को गोविंद प्रताप सिंह ने पोस्ट करते हुए लिखा कि देखिए प्रधानमंत्री ने शिक्षा मित्रों से किस तरीके से वा, वा, वादा जो है वो किया था। तो इस पेपर में आप देखेंगे दोस्तों तो लिखा हुआ है कि शिक्षा मित्रों की जिम्मेदारी मेरी, प्रधानमंत्री मोदी का ये बात था कि शिक्षा मित्रों की जिम्मेदारी मेरी है और चुनाव खत्म, वादे जैसे लगता है खत्म हो चुके हैं, वही याद दिलाने की कोशिश की जा रही है। PM Modi ने यह भी कहा था कि जो 50 साल में नहीं हुआ वो 50 माह में हो जाएगा, लेकिन इसी चीज को लेकर अब शिक्षा मित्रों का धरना प्रदर्शन शुरू हो गया है। एक और पेपर की कटिंग है दोस्तों, वो आपको दिखा दे कि यहाँ पर ट्वीट करते हुए यही गोविंद प्रताप सिंह ने लिखा है कि वादा, शिक्षक मित्र परेशान ना हो, रास्ता निकालेंगे yogi adityanath. और इतने दिन बीत जाने के बाद, करीब एक साल हो गया है दोस्तों, इसी फरवरी में उत्तर प्रदेश में yogi adityanath की सरकार चुनी गई थी। इसी 20 तारीख को BJP ने की जीत पक्की हुई थी और एक साल होने के बाद भी इनके मसले जो है वो हल नहीं हुए हैं और इसी वजह से आज सड़कों पर इतना हुजूम दिखाई दे रहा है। एक और वीडियो है, आनंद मोहन शुक्ल के ने ट्वीट करते हुए लिखा है कि लखनऊ के रमाबाई अंबेडकर मैदान में शिक्षा मित्र अपनी मांग को लेकर पहुंचे हैं। शिक्षा मित्रों की मांग है कि समान काम का समान वेतन, समान भत्ता दिया जाए। आप लोगों की क्या राय है, शिक्षकों के बराबर सैलरी मिलनी चाहिए या नहीं मिलनी चाहिए? जो शिक्षक हैं वो समान शिक्षकों की तरह ही अपनी सैलरी को लेकर डिमांड कर रहे हैं, सरकार से मांग कर रहे हैं। हालांकि प्रधानमंत्री से लेकर CM yogi adityanath ने इस पर आश्वासन दिया था कि वो उनकी मांगों को पूरी करेंगे, उनके डिमांड्स को पूरी करेंगे, क्योंकि इन लोगों का कहना है कि हम शिक्षा मित्र के रूप में बहाली तो हुए हैं, लेकिन हम पढ़ाई तो शिक्षकों की तरह कर रहे हैं। जितना शिक्षकों को, जो आम शिक्षक है उत्तर प्रदेश में, उनको वेतन मिल रहा है, उससे तो हमें बहुत कम मिल रहा है। तो इसी तरीके से इन लोगों ने अपनी मांगें शुरू कर दी है, जिसका नतीजा है कि आज लखनऊ की सड़कों पर लाखों लाख हजारों हजार भीड़ एकत्रित हो गई है। दोस्तों, जनता अपने नेताजी के वादों को जो भूल गए हैं उसको याद दिलाने के लिए आज सड़कों पर नजर आ रही है और यही 2024 में जो है एक नई राजनीति की पहल वो देखने को मिल रही है, क्योंकि 2024 में नेताजी तो लगे हुए हैं जीत के लिए, लेकिन जनता उस जीत को पक्की करेगी या नहीं करेगी, अब यही वक्त है कि अपनी मांगों को, अपने डिमांड्स को मानने के लिए सड़कों पर उतर आए हैं। दोस्तों, इस पूरे रिपोर्ट को लेकर आप क्या सोचते हैं, आपकी क्या प्रतिक्रिया है, हमें कमेंट सेक्शन में जरूर बताइएगा। साथ ही साथ Nation 360 को ज़्यादा से ज़्यादा लाइक, शेयर और सब्सक्राइब करना बिल्कुल भी ना भूलें।